सो हेलो फ्रेंड्स स्वागत आप सबका दुबारा से रिवाइब कोडिंग में यार पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि यार अपने को अगर जेसन सर्वर का यूज करना है तो क्यों करना इसको क्या बेनेफिट्स है ठीक है मगर अभी तक हमने कुछ सेट अप न खोल लेंगे और यहां हम इसको अपने कोड़ेटर में उपन कर लेते हैं अब यह जैसे कि आप देख रहे हो कि यह मेरा फोल्टर खुल चुका है ठीक है यह भी ब्लैंक है ना तो बिल्कुल क्या करना पड़ेगा हमें अपने प्रोजेक्ट को इनिशिलाइज करना पड़े तो हमारा पैकेट जो जैसन नम का फोल्टर बन गया ठीक है अब क्योंकि यह जैसन सर्वर है ना तो हमें बिसिकली जैसन फाइल बना लेते हैं और उस जैसन फाइल का हम नाम देते हैं डीबी डॉट जैसन और इसके अंदर मैं कुछ डेटा प्रिंट कराता हूँ जैसा कि अगर आप देखोगे तो मैंने बेसिकली क्या किया एक प्रड़क्ट नाम का और एक रिव्यू नाम का मैंने जैसन फॉर्मिट बना लिया ठीक है अगर आप देखोगे तो इसमें मैंने रखा क्या है कुछ नहीं रखा है जैसे सिंपल सीक डेटेल होती वही रखी है प्रड इस पुड़के के लिए कि यह जो मेरे रिव्यू है कि प्रड़क्ट के लिए तो अगर आप यहां देखो तो पैके के इन दर भी इपडेंचिय नहीं है ठेक है तो हमें इस जैसन डर्वर को अपने प्रोग्राम के इंदिर इंस्टॉल करना पड़ेगा तो हम क्या करेंगे और यहां अगर आप देखोगे तो हमारा इंस्टॉल हो चुका है कंफर्म करने के लिए हम क्या करेंगे अपनी विएस को डेडिटर में जाएंगे और यहां पैकेज.json के अंदर अपना देखेते हैं तो हमारी डिपेंडेंसी के अंदर यहां जैसन सर्वर एड हो गया है ठी तो मैं क्या करूंगा यार मैं यहां आऊंगा और इसके बाद मैं एक script लिखोंगा ठीक है मतलब यह जो मेरा format है इसको चलाने के लिए इस पूरी जैसन को connect करने के लिए ठीक है और इसको एक server के साथ link करने के लिए मतलब एक एक endpoint के साथ link करने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा मेरे को एक server create करना पड़ेगा ठीक है तो मैं लिखता हूँ इसको serve.json है ना मैंने लिख दिया serve.json तो serve.json नाम से यार मेरी एक command चलेगी ठीक है और जब मैं इसको run करूंगा तो मैं basically क्या execute करना चाहता हूँ मैं execute करना चाहता हूँ सबसे पहले तो देखो इसको copy कर लो json server को ठीक है तो मैंने या लिख दिया json server फिर मैं लिखोंगा dash dash watch w a t ch ठीक है और उसके बाद file का नाम क्यों से file को execute करना है इस command पर ठीक है तो db.json को ठीक है तो मैंने लिख दिया db.json ठीक है तो यह मेरा command हो गय क्यों यार क्यों कि मेरे को यहां एक कॉमा देना पड़ेगा ठीक है तो अब basically sub setup हो चुका है अब क्या होगा कि जब मैं npm server dash json run करोंगा ठीक है तो basically क्या होगा मेरे एक server create हो जाएगा जो की मेरे इस वाले data को वहां display कराएगा मतलब as in हम server create करेंगे ठीक है जो की चल रहा ह होगा अभी के लिए 3000 port पर ठीक है मगर मैं अगर चाता हूं कि 3000 port पर ना चले मेरे किसी specific port पर चले तो मैं यह भी कर सकता हूं मैं क्या लिखूंगा dash dash port ठीक है और उसके बाद मैं specify कर दूगा कि मैं कौन से port number पर इसको चलाना चाता हूं तो अब यार जो मेरी application है जब इस ज 4000 port पर execute जाएगी ठीक है तो इसको देखते है terminal में जाते है और अपन run करते है npm run server slash dash json ठीक है तो मैंने यह क्या लिखा यार npm run server json ठीक है तो अगर मैं इसको execute करता हूं तो अगर आप देखोगे तो यहां हमारा 4000 port पर यह मेरा जो भी server था वह एक rate हो चुका है अगर मैं आप यहां देखोगे तो हमारा 4000 पर मेरा server run हो गया अभी एक fake server है ठीक है और इस fake server पर हमारी product और reviews नाम के दो sections बन चुके है ठीक है तो अगर slash products पर अगर मैं जाओंगा 4000 slash products पर ठीक है तो फिर मेरा यह products वाला section execute हो जाएगा और अगर मैं slash reviews पर जाओंगा तो मेरा reviews वाला section किसी server से response मिलता है ठीक है और यह basically दोनों data आया कहां से यार यह दोनों data यहीं से आया जहां मैंने db.json के अंदर अपने products बनाया था ठीक है और reviews बनाया था ठीक है इसका एक और मतलब है कि यार अगर मैं same मान लो कि मैं एक और यहां section बनाना चाहता हूं ठीक है एक और endpoint ब मैं इसको reviews ना देखे मैं इसको करता हूं कि okay new detail ठीक है अब इसको save कर देते हैं ठीक अब अगर आप इस new detail को जाके वहां execute करोगे यहां जाके देखोगे तो आपको यहां new detail पर वो सारा का सारा new detail मिल जागा ठीक है तो आप बोलोगे कि यार यह तो exact वैसा ही देख रहा है आपको दिखाने के लिए कि यार यह वही नहीं है अलग हो चुका है ठीक है अब मैं अगर इस new detail को execute करूँ तो आप देखो यहां यह rating की जगह पर अपना FD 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 मैंने लिखा था यहां आगे ठीक है तो इस तरीके से अपना fake server आप create करते हो ठीक है आगे आने वाली videos में हम देखेंगे कि हम किस तरीके से get request, post request, delete, add, सारी चीज़े इसमें कर सकते हैं ठीक है तो इस video के लिए इतना है और मिलते हमने next video में तब तक लिए have a nice day and good bye